नियमित ट्यूशन शिक्षकों के लिए महस 250 रुपय प्रतिमाह में ओनलाइन ट्यूशन लेने के लिए एक वैब पोर्टल तयार है। रोबोटिक्स कक्षाओं के माध्यम से आय अर्जित करें। हमारे देश में कई प्रतिभाशाली शिक्षन शिक्षक हैं। प्रहिनिया और बेरोजगार बहुत कम दरों पर कक्षाओं लगाकर जीवन यापन करते हैं। लेकिन जब कॉविड आया तो वे क्लास नहीं ले सके। इतने सारे महान शिक्षन एप के आगमन के साथ कई ने अपने छात्रों को खो दिया है। वेबसाइट को बड़ी रकम में नहीं बनाया जा सका। लेकिन इस प्रकार के होम ट्यूशन का उप्योग शिक्षक माया ट्यूटर्स.com पर बहुत कम मासिक दर पर कक्षाओं लेने के लिए कर सकते हैं। यदि आप केवल एक बार वीडियो रिकॉर्ड करते हैं और इन कक्षाओं को सूचिबद करते हैं तो आप अगले वर्ष फिर से इन कक्षाओं का उप्योग कर सकते हैं। प्रोबोटिक्स के लिए कक्षाएं सूची बद होने के बाद बाद में कक्षाएं लेने की कोई आवश्चक्ता नहीं है. साथ ही अब आप जूम एप और गूगल मीट के जरिये लाइव क्लासेज ले सकते हैं, यह सब माया वेब पोर्टल के जरिये बड़ी आसानी से किया ज सकता है. आपके छात्रों के अलावा अन्यदूर के छात्रे स्पोर्टल के माध्यम से आपको धून सकते हैं. उन्हें अपना छात्र बनाएं और कक्षाएं ले. एक और विशेशता यह है कि आपको बहुत सारे च्यूशन छात्र मिलते हैं. इस युग में जहां शिक्षा ए वलेक व्यवसाएं नहीं है. अपने कोशल को साबित करें. बहतर आए प्राप्त करें. अधिक जानने के लिए यह वीडियो दे. नियमित ट्यूशन शिक्षकों के लिए महस 250 रुपे प्रतिमाह में ऑनलाइन ट्यूशन लेने के लिए एक वेब पोर्टल तयार है. कौन उप्योग कर सकता है? mytutor.com. दुनिया भर के शिक्षक और संस्थान ट्यूशन लेने के लिए इस वेब पोर्टल का उप्योग कर सकते हैं. दुनिया एक ओनलाइन क्लास की तरफ बढ़ रही है. फिर आपके छातर एक ओनलाइन कक्षा में चले जाएंगे. ओनलाइन ट में ट्यूशन ले सकते हैं. प्रोबोटिक्स क्लास क्या है? प्रोबोटिक्स कक्षाएं एक ओनलाइन लिए वेब पोर्टल की मदद से आयोजित की जाने वाली कक्षाएं हैं, जो एक बार لी गई ट्यूशन कक्षाओं की इजिटल फाइलों का उप्योग करती हैं. वेब प करा सकता है शिक्षकों को बाद में ट्यूशन लेने की जरूरत नहीं है अधिक जानकारी के लिए यह कैसे काम करता है देखें कि माया वेब पोर्टल पर मैं किन विशयों की ट्यूशन ले सकता हूं स्कूल पाठ्यक्रम, कॉलेज पाठ्यक्रम, पश्चिमी संगीत, करनाटक संगीत, संगीत वाध्ययंत्र, नृत्य, खाना बनाना, सिलाई चित्रकारी, पी एस्सी, बैंक प्रवेश कोचिंग, भाशा अध्ययन, आप लेखानकन, मनो विज्ञान, दर्शन यह सब विश्चय जैसे सभी विश्चयों में कक्षाइं ले सकते हैं शिक्षक छात्रों से फीज कैसे लेते हैं? फीज सीधे छात्रों से ली जानी चाहिए इसके लिए शिक्षक के प्रोफाइल पर शुल्क भुगतान करने वाला बैंक खाता और पैमेंट वॉलेट क्यू आर कोड प्रदर्शित करने के विकल्प हैं क्या मुझे माया ट्यूटर को छात्र शुल्क में से कोई कमीशन देना होगा? नहीं, इस वेब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शिक्षकों से केवल किराया लिया जाता है शिक्षकों से कोई अन्य शुल्क नहीं लिया जाता है माया पोर्टल के माध्यम से ओनलाइन ट्यूशन सुविधा की दर क्या है? माया बहुत कम मास से किराया लेती है. अधेक जानकारी के लिए मूल्य देखें. क्या मुझे भुगतान करने से पहले डेमो मिल सकता है? जी हाँ बिल्कुल आपको साथ दिन का डेमो मिलेगा. शिक्षकों के लिए डेमो प्राप्त करने के लिए क्या करें? यदि आप एक शिक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं तो डेमो उपलब्ध होगा डेमो कितने दिनों में उपलब्ध होगा यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं तो आपको पहले साथ दिनों के लिए सभी सुविधाओं के साथ एक डेमो प्राप्त होगा मत भूलो यदि आप एक शिक्षक हैं, तो केवल पहली बार शिक्षक के रूप में पंजी करण करें। यदि आप एक छात्र के रूप में पंजी करण करते हैं, तो आप इस पोर्टल पर पढ़ाने में सक्षम नहीं होंगे। शिक्षक का पंजी करण कैसे करें, देमो कैसे प्रापत करें, अगर आप शिक्षक हैं तो यहां शिक्षक के रूप में पंजी करण करें, पहले इस फॉर्म को भरें, नियम और शर्ते स्वीकार करें, रजिस्ट पर क्लेक करें, अपने मेल पर जाने के बाद, माया ट्यूटर सक्रियन मेल खोलें, सक्रियन लिंक पर क्लेक करें, मेंबर लॉगिन का चायन करने के बाद, अपना मेल आईडी और पास्वर्ट दर्ज करें और फिर लॉगिन करें, ये आ, गूगल के साथ लॉगिन चुने, देमो अब तैयार है, अपनी प्रोफाइल संपादित करें, ये व पाठ्यक्रम और मॉड्यूल बनाएं, डेमो के बाद माया वेब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शिक्षकों के लिए क्या दर है, कृपिया ये कीमत देखें, इस पोर्टल पर कितने पाठ्यक्रम सूची बद किये जा सकते हैं, पाठ्यक्रम असीमित के रूप में शीबद किया जा सकता है, इस पोर्टल में कितने चात्रों को जोडा जा सकता है www. क्या इस पोर्टल में लाइव क्लास लेने की कोई सुविधा है, आप YouTube लाइव विडियो लिंक को सूचीबद करके लाइव क्लास ले सकते हैं, अभी रजिस्टर करें और अधेग जानकारी के लिए देमो आजमाएं पार्थ्यक्रमों को सूची बद करने में मेरी सहायता कौन कर सकता है एक बार शिक्षक बंजी कृत हो जाने के बाद पार्थ्यक्रम की सूची कैसे बनाएं पीडिएफ कैसे सूची बद करें और लाइव क्लास कैसे लें इस पर हर जगह विडियो होंगे आएए इन विडियो को देखें और पार्थ्यक्रम की सूची बनाएं मैं एक छात्र हूँ क्या मुझे माया पोर्टल पर शुल्क देना होगा नहीं यह छात्रों के लिए सौ प्रतिशत मुफ्त है छात्र शिक्षक और पार्थ्यक्रम पा सकते हैं लेकिन ट्यूशन फीज सीधे शिक्षकों को देनी होगी मैं एक शिक्षक और एक छात्र के रूप में पार्थ्यक्रम कैसे ढूंड सकता हूँ पार्थ्यक्रम का नाम शिक्षन विशय संस्थान का नाम और स्थान के लिए यहां खोजें यहां अपना मोबाइल नंबर या मेल आईडी दर्ज करें स्थान दर्ज करें और खोजें, अब आप चयनित क्षेत्र में शिक्षक पा सकते हैं, यदि आपको इस क्षेत्र में शिक्षक नहीं मिलते, तो अन्य स्थानों के नामों से खोजें, वर्तमान शिक्षकों का वेब पोर्टल खोलें, अब आप इस शिक्षक का संपर्ख पता, WhatsApp नमबर और पाठ्यक्रम की जानकारी देख सकते हैं यहां आप सीधे शिक्षकों के WhatsApp पर चैट कर सकते हैं या शिक्षक यहां मेल द्वारा ट्यूशन की जानकारी मांग सकते हैं लेकिन अगर आप शिक्षक की जानकारी नहीं देख पा रही हैं तो आपको पंजी करन या लॉगिन करने की आवश्यक्ता है। एक रजिस्टर क्या है? लॉगिन क्या है? यदी आप इस वेब पोर्टल पर पहली बार जा रहे हैं, तो आपको पंजी करन करना होगा। यदि आप एक छात्र हैं, तो आपको यहां एक छात्र के रूप में पंजी करन करना होगा. मत भूलो, यदि आप एक छात्र हैं, तो केवल पहली बार एक छात्र के रूप में पंजी करन करें. यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं, तो आप इस पोर्टल पर अध्यान नहीं कर पाएंगे, सबसे पहले, छात्रों को यहां पंजी करन करना होगा, इन सभी फॉर्म को भरें, आपके मेल पर जाने के बाद, माया ट्यूटर एक्टिवेशन मेल खोलें, एक्टिवेट लिंक पर ख्लेट करें, रजिस्टर अब पूरा हो गया है, अब आ लॉग इन करें, या गूगल के साथ लॉग इन का चैन करें, उन विशयों और शिक्षकों को खोजें, जिनकी आपको आवश्यक्ता है, इसके लिए यहां खोजें, अब आपको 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 झाल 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 झाल